नमस्कार सेमेन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूग अनिका योपी के जहांगीराबाद के बात करते हैं जहां ट्रांसफर ना होने से परशान एक सिपाही ने फांसी का फंदा लगा कर आत्महत्या कर ली सिपाही बागपत में डाल सो पर्टेनाद था वे एक महीने से छुट्टी पर अपने घर आया हुआ था सर अनुक शेहर के मलकपूर में एक सिपाही का पंखेव लटका शब मिला है क्या मामना सर यह कॉंस्टेबिल बागपत में पोस्टिट था और एल आवकाश पे आया हुआ था और इसने घरेलू कुछ कहा सुनी हुई और उसके बाद इसने पंखेव लटक करके सुसाइट कर लिया है अब यह को बेटा है यह पुलिस में था बागपत इसकी पोस्टिंग थी पंद्रेवीच दिन पहले चुट्टी आया था एक महीने की शुट्टी बता रहा था और अब यह जो है का दो तीन दिन पहले कहीं चला गया था बता कर नहीं गया था राज साड़े गारे बज़े लोटके घर आया है और करीब कौने घंटे अपनी मा के पास बैठा रहा मा के विस्तर में और मा के विस्तर में से उठके इसने तुरंत कमरे में गया है और बहुत तागर से एक दमकुंदी लगा लिए इसने और इसने कोई कपड़ा फाड़ा आए जो पंक्खे में बांदा था और कपड़े फटने कि अबाचस तो हमकुंछ खख हो गया मा कपड़ा पतनी भी थी सिल Woo हम सबने जंगले पहला काटा है भौल क्वंदी को अले कि पहली दीवाड टोड़ाई और दीवाड तोड़ पंखे से वहां जो फाड़ा था बेड़ सीट का इसने फाड़ा था करीब धाई तीन इंच चोड़ी पटीसी बेड़ सीट में से फाड़ी है वही पंखें बांगी ती इसने क्या लग रहा आपको क्यों हुआ क्या कारण का एक तो यह बागपत का पोस्टिंग इसको फसंद उनकाई बरेज़े ने काई को मुझे बागपत से चाचावा दो और इसे हट वाने के बाद से मेरिट में तीन बार मिला दो बार विधायक जी का फ़ोन भी करवाया मैंने सको हट भागपत से हटाने के लिए ऐसका ट्रंस्पर नहीं करा आज यह वी यह कि इसको टेंसन थी तराम मेठी हम हा तराम मेठी